MP में सर्दी की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में सर्दी आते ही लोगों को खान पान और रहन सहन के में काफ़ी बदलाव देखने को मिलने लगेगा। इन दिनों चंबल के Bhind जिले में बाजारों में सर्दी से जुड़े सामान भी बिक्री भी होने लगी है। सर्दी की बात करें तो मौसम में सेहतमंद मानी जाने वाली शकरकंद लोगों को दिल और जुबान पर चढ़ रही है। बाजार में लोग शकरकंद भूनकर खाना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। आइए जानते हैं सेहतमंद शकरकंद के कितने हैं फ़ायदे। शकरकंद रूट वेजिटेबल है, जिसके कई फ़ायदे माने जाते हैं। शकरकंद में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है। इसके साथ ही शकरकंद में कई तरह के विटामिन, मिनरल्स और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद हैं। वही अगर स्वाद की बात करें तो यह खाने में मीठा और स्वाद बनाने के लिए, स्वास्थ्य बनाने में काफ़ी कारगर साबित होता है। शकरकंद के नियमित सेवन करने से वजन को भी घटाया जा सकता है। शकरकंद में वसा के मेटाबॉलिज्म को तेज करता है और शकरकंद का सेवन करने से भूख बहुत कम लगती है। ऐसे में लंबे समय तक कुछ खाने की चाहत भी नहीं होती है। इस कारण शकरकंद वजन घटाने में काफ़ी सहायक मानी जाती है। इतना ही नहीं, माना जाता है शकरकंद सेवन से ब्लड शुगर भी नियंत्रित रहता है। इसमें एनर्जी बूस्टर होती है, जिससे एनर्जी का भी आपको मिल जाएगी। स्वास्थ्य विशेषज्ञ डॉक्टर सिद्धार्थ चौहान बताते हैं, शकरकंद सेहतमंद होती है। इसके फायदे कच्चा खाने से सेहत को ज़्यादा लाभ दिखाई देता है। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर विटामिन होते हैं, लेकिन अधिक खाने से नुकसान भी होता है। हर रोज़ एक से दो शकरकंद खाकर आपकी सेहत बना सकते हैं।
सर ये बताइए सब्जियों में शकरकंद सर्दियों में क्या फ़ायदे होंगे
देखिए, शकरकंदी एक बहुत अच्छा फल है जो कि अपने फॉस्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम आदि जितने भी खनिज पदार्थ जो शरीर के लिए आवश्यक होते हैं उसमें बहुत रिच होता है। ये शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने में अत्यंत फ़ायदेमंद है तथा सर्दियों में इसकी उपयोगिता और ज़्यादा बढ़ जाती है।
मरीजों को कितना लेना चाहिए शकरकंद?
देखिए, शकरकंदी लगभग अगर कोई भी एक एडल्ट मरीज़ 100 से 200 ग्राम लगभग अगर ले, एक से दो शकरकंदी अगर वो प्रतिदिन लेता है तो उसके शरीर में जो भी रोगों से लड़ने की क्षमताएं हैं तथा जो भी कमजोरियां वगैरह हैं वो बहुत अच्छे से ठीक होती हैं।
इम्यूनिटी पावर के मामले में कैसी है इम्यूनिटी पावर?
इम्यूनिटी पावर में बेसिकली जो जो खनिज तत्व होते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हम जिन्हें बोलते हैं, उसमें ये बहुत अच्छा रोल प्ले करता है, जिससे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस आदि की शरीर में कमी नहीं होती तथा रोगों से लड़ने की क्षमता बहुत अच्छे से बढ़ती है।
अच्छा, कच्चा खाना चाहिए भूनकर खाना चाहिए इसको?
देखिए, उसको हमेशा उबाल के ही लें क्योंकि और पूरी अच्छी तरीके से साफ़ करके लेना उपयोगी होता है, क्योंकि उस जो वैसी शकरकंदी होती है उसमें कई बार कुछ ऐसा आ, मिट्टी वगैरह के कारण गंदगी और कीटाणु पाए जा सकते हैं, तो अच्छे से धो के उबाल के उसके बाद उसका उपयोग करें।